नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल लेटेस्ट टॉक्स पर। तो दोस्तों एमपी पुलिस कांस्टेबल का नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी हो चुका है। आप सभी लोगों को पता होगा और जिन लोगों को जानकारी नहीं मिली है मेरी पिछली वीडियो से आप जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे आयु सीमा जो है उसमें कुछ आयु सीमा को लेकर बदलाव होने वाला है या फिर नहीं होगा, और देन आफ्टर बाहरी राज्य के जो उम्मीदवार हैं वो यहाँ पे फॉर्म भर सकेंगे या फिर नहीं भर सकेंगे। तो पूरी जानकारी के बारे में दोस्तों बताऊंगा, तो बने रहिएगा जरूर मेरे साथ लास्ट तक। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक देना बिल्कुल ना भूलें। साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप सभी के लिए एक अपडेट है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं दोस्तों, ऑफलाइन क्लासेस जो हैं अभी नहीं चल रही हैं और पूरा मार्केट जो है कोचिंग से ऑनलाइन शिफ्ट हो गया है। तो Unacademy पर दोस्तों आप सभी के लिए एमपी पुलिस कांस्टेबल का बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं सेकंड अक्टूबर से, और आगे आने वाले दिनों में हमारे और भी बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं। तो ROHITHEG हमारा रेफरल कोड है, इसको इस्तेमाल करेंगे तो पूरा टेन परसेंट ऑफ पा सकते हैं। और ज़्यादा जानकारी दोस्तों डिस्क्रिप्शन चेक करें और वीडियो क्लास में बताऊंगा किस तरह से आप इसको परचेस कर सकते हैं। अभी चलते हैं दोस्तों खबर पर। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, पहले तो मैं बता दूं जो नोटिफिकेशन आया है एमपी पुलिस कांस्टेबल में 18 मिनिमम एज होनी चाहिए और 33 मैक्सिमम आपकी एज होनी चाहिए। और इन केस अगर आप महिला आवेदक हैं या फिर जो रिजर्व कैटेगरी उनसे बिलोंग करते हैं तो बिल्कुल आपकी 38 वर्ष जो है आपको जो आयु सीमा है उसमें छूट मिलेगी, यानी पाँच साल आप एक्स्ट्रा इसमें छूट पा सकते हैं। तो 18 से 33 वर्ष जनरल कैटेगरी के मेल कैंडिडेट्स के लिए, बाकी सभी के लिए दोस्तों 18 से 38 वर्ष आपकी एज है। तो इसमें आप कुछ चेंजेस होंगे या फिर नहीं होंगे, क्योंकि दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दूं जो आपकी एज काउंट है वो एक अगस्त 2020 से काउंट होने वाली है यहाँ से, क्योंकि उन्होंने पहले ही बता दिया दोस्तों एक अगस्त 2020 से जो आपकी एज की गणना है वो की जाएगी। ऐसे में काफ़ी उम्मीदवार हैं जो बाहर हो रहे हैं। दोस्तों आप भी अगर इसमें इस कैंडिडेट्स की लिस्ट में हैं जो इस आयु सीमा को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित हैं और इस इस वजह से आप एग्ज़ाम में नहीं बैठ सकेंगे, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स मेरे पास आए हैं, काफ़ी लोग इस आयु सीमा को लेकर चिंतित हैं जो कि बाहर हो रहे हैं। दैट्स वाई दोस्तों मैंने ये वीडियो आपके लिए बनाने का फैसला किया है। अब दोस्तों इसमें चेंजेस होना पॉसिबल है या फिर नहीं है, मैं आपको बता दूं जो वर्ग तीन का जिस तरह से नोटिफिकेशन जब आया था जनवरी में, तो उस समय दोस्तों उसकी मिनिमम एज 21 थी और मैक्सिमम एज 28 थी। तो दोस्तों उस कैटेगरी में 18 वर्ष तक दोस्तों जो कैंडिडेट्स थे 18 वर्ष के, वो काफ़ी ज़्यादा सरकार से विनती कर रहे थे कि 18 वर्ष किया जाए, और लास्टली दोस्तों उनकी विनती स्वीकार की सरकार ने और 18 वर्ष उस एज को कर दिया गया था। तो काफ़ी लोग जो हैं एलिजिबल हो गए थे। अब इन इस कैटेगरी में दोस्तों इन केस में आपको यही होगा, अगर आप सरकार से रिक्वेस्ट करते हैं देन आफ्टर आपकी चांसेस हैं कि एज चेंज हो, अदरवाइज जो आपकी एज है वो यही रहने वाली है। क्योंकि पिछले टाइम में तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कम थी एज। मैं जैसे लास्ट नोटिफिकेशन बता दूँ तो लास्ट नोटिफिकेशन समय 18 से 25 एज आपकी हुआ करती थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और रिजर्वेशन मिलने के बाद आपकी 33 वर्ष हुआ करती थी। अब दोस्तों बट जो लास्ट गवर्नमेंट थी उस समय दोस्तों इसको चेंजेस हुए थे जो आपकी एज है उसको लेकर, तो ये सभी चेंजेस हैं। अब दोस्तों जो भारी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए मैं थोड़ी सी डिटेल बता दूं। इसमें तो दोस्तों आपका यही होगा, अगर आप चाहते हैं रिक्वेस्ट करेंगे सरकार से, बार बार जाके रिक्वेस्ट करेंगे, देन आफ्टर आपके कुछ चांसेस हैं, अदरवाइज यहाँ पे डेट नहीं चेंज होगी। अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ जो भारी कैंडिडेट्स हैं उन सभी के लिए इन्फॉर्मेशन है।
जो मध्य प्रदेश के मूल निवासियों के लिए पूरे प्राथमिकता दी जाएगी, इस तरह का जो नियम है दोस्तों अभी फ़िलहाल लागू नहीं हुआ है। अगर लागू होता है तो आप सभी के लिए दोस्तों जो मूल निवासी है मध्य प्रदेश के, वो लोग फॉर्म भर पाएंगे नोटिफिकेशन आने से पहले अगर लागू हो जाता है। और लागू नहीं होगा तो बाकी सभी कैंडिडेट जो बाहर के हैं, बाहरी राज्य के, वो सभी एलिजिबल रहने वाले हैं, जिस तरह से पहले चलता था। क्योंकि दोस्तों अभी सिर्फ घोषणा हुई है, पेन पेपर पर नहीं कोई भी तरह से जो है ये नियम नहीं आया। और अगर आने वाले दिनों में आता है तो आप सभी के लिए मूल निवासी के लिए फॉर्म रहेगा, अदरवाइज ये सभी जो फॉर्म है सभी लोग भर पाएंगे, अदर स्टेट के लोग भी। तो दोस्तों इन सभी में आपकी राय क्या है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और इसके अलावा आपको थोड़ी सी डिटेल दे दूं।